देखें सर इंटरनेशनल मार्केट के अगर हम बात करते हैं ग्लोबलाइजेशन ने में बेनेफिट बहुत पहुँचा है लेकिन वहीं पर एक चीज जो नजर आती है क्योंकि मैं खुद भी और सीज डिटरन पाकसान नहीं हूँ तो मैंने जो चीज वहाँ पर कि हमारे बच्चे का जो आपने शुरू में का ना लंस की आपने बात की कि लंस की भी रेशो नहीं है उसकी एक वज़ा है देखें लंस का बच्चा जो है न उसको पता है कि वह पाकसान के सबसे टॉप इंस्टूशन में इस वकर स्टड़ी ले रहा है तो उसका एम भी यहां पे है तो स्पीरियर का बच्चे को पता है कि यह टॉप उसमें तो नहीं है तो इसलिए वो यहां पे होगा तो प्रॉब्लम होई है जब आप इंटरनेशनल मारकेट में जाते हैं ना चले हम इडली इसी की बात कर लेते हैं बच्चा वहां पे खाली पाकस्तान से नहीं जा रहा है इंडिया से भी आ रहा है मंगलादेश से भी आ रहा है निपाल से लंका इवन आपका फल्पीन का भी resources आ रहे अब हमारे बच्चे की जो expectation है ना वो lums वली है लेकिन जो उसका caliber है वो मैं कहूंगा सबसे जो lowest level की degree है उस वल है ना उसके पास practical को experience होता है ना उसकी proper English communication है ना उसके पास ethical skills उस तरह के है ना वो behavior wise उस तरह का है लेकिन demand उसकी होगी मुझे 20-30 की नोकरी चाहिए तो यह जो आपने सारी चीज़ें की discuss किया definitely जब इस पूरे process से पच्चा गुजरेगा तीन साल चार साल उसने पहले academia देखा उसके बाद साल और साल उसने industry की mark आई उसने देखा कि बाई गंदा किस तरह होना है की चड़ में किस तरह होतर के अपने आपको बाद में साफ निकालना है फिर जब उस इंटरनेशनल मार्केट में जाएगा तो शायद इस position में होगा यह जो चार्चे हमारे बड़े giant हैं इनके साथ हम compete कर रहे हैं उनके साथ कहीं खड़ा हो सके लेकिन उसके लिए भी मैं समझता हूँ के आपको अगला step यह भी लेना पड़ेगा कि सर इन बच्चों की globalization के हवाले से भी एक training करवाने जाएगे आपको चाहे इसमें course एड़ करें या कुछ भी कि देखें बड़ा फरक है सर अब हम दोनों हम जुबान मैठे हैं एक दूसरे के सा frequency match कर रही है यहाँ पर हम कोई ऐसी जुबान बोलना शुरू कर दे जिसमें हम दोनों शायद frequent तो होंगे बट हमारी वो आपस में जो होते हैं न dot connect नहीं हो पाते हैं तो यहाँ पर जो problem आ रही है हमारे resources को वो ही है इस पर भी आप ज़रूर नजरसानी कीजिए आगे जाके मैं आपसे बात भी करता हूँ जो आपने यह numbers दी है कि हम यहाँ से एक word बड़ा commonly जो मैं इंट्रो में भी कहा brain drain का use करते हैं वेराज हमारा हमसाया मुमालिक जो है वो brain export की बात करता है तो दोनों का फरक भी जुस तरह हम बात करे थे off camera भी brain drain में problem किया है कि जस दिन वो border से out बच्चे का record खतम अब वो क्या remittance भेज रहा है क्या नहीं भेज रहा ना तो किसी तरह से out tax में शामिल है इवन जो चार पैसे भी रहा है वो हुंडी के through भेजता है उसकी भी सबसे बड़ी reason देखे ये सिरफ आपके level पे काम होने से ये चीजें ये number achieve नहीं होंगे जब तक इसमें government के initiative शामिल नहीं होंगे अब हुंडी से एक बंदा दुबई से पैसे बहेज रहा है पाकस्तान उसको तीन से चार उपे पर दरहम difference आ रहा है तो उसकी महबत तो खतम होजेगी ना मुलक के साथ और at the end of the day अगर वो legal भेजता है चार उपे के डस भी ले रहा है प्लस साथ में वो दस महकमों को जवाब भी दे रहा है कि मने कहां से भेजें जबके वो अपनी रातें कुरबान कर रहा है अपने दिन कुरबान कर रहा है 55-57 के टमपरेचर में वहाँ पे मेहनत से पैसा कमा कर यहां पे भेजता है यॉरॉप की बात करें तो इस वक्त भी माइनस 25 शुरू हो चुका हुआ है यॉरॉप के अंदर तो टफ लाइफ गुजार के जब पैसे यहां पर लीगल भेजता है तो दस मैक में उसके दर्वाजे पर खड़े हो जाते हैं तो यह सारी चीजों को भी हमने पहले केटर करने हैं